ओम जय सियाराम दोस्तों, क्या है महापर्व के चौथे दिन का रहस्य? आज के दिन क्यों होती है विश्वकर्मा पूजा? ऐसा क्या किया था इंद्र ने कि छिन गया उनकी पूजा का ही हक? इन सभी प्रश्नों का उत्तर देती हुई आज की कथा जो लाए हैं सिर्फ आपके लिए, जो शायद आपने इसके पूर्व नहीं सुनी होगी। तो स्वागत है एक बार पुनः अनसुनी पौराणिक कथा कहानी प्रसंग में। इस चैनल पर आप लोगों को वो सब कुछ मिलेगा जो शिक्षाप्रद, तथ्यात्मक, प्रमाणिक, ज्ञानवर्धक तथा विज्ञान की कसौटी पर खरा उतरने वाला प्रसंग होगा। यहाँ पर डबल मीनिंग या अश्लील थंबनेल लगाकर जनता को गंदगी परोसने का काम नहीं होता। सिर्फ व्यूज के लिए दूसरे के कंटेंट चुराकर अपनी रिसर्च नहीं बताई जाती। हमें व्यूज नहीं चाहिए, अपितु सही जानकारी सभी सनातनियों तक पहुँचे, उनको सनातन का सही ज्ञान हो और उनके द्वारा उनकी संतानों को सही ज्ञान मिले। यही Adarsh Dharam यूट्यूब की अभिलाषा, इच्छा और अंतिम उद्देश्य है। अतएव उन सभी दर्शकों से अनुरोध है कि जिन्होंने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में सब्सक्राइब करके इस मुहिम को आगे बढ़ाने में हमारी सहायता करें। आप लोग जब भी सहजता के साथ सहायता कर पाएंगे जब आप स्वयं इस परिवार के सदस्य होंगे और दूसरे लोगों को वीडियो शेयर करके सदस्य बनने के लिए प्रेरित करेंगे। आज की कहानी पाँच दिनों के पर्व की श्रृंखला में चौथे दिन की चौथी कहानी है। आप लोगों ने पिछले तीन वीडियो में ये सुना कि समुद्र मंथन से कार्तिक कृष्ण त्रयोदशी के दिन माता लक्ष्मी और उनके भाई धनवंतरी समुद्र से प्रकट हुए। इंद्र पद पर बैठा तत्कालीन इंद्र अमृत पीकर अमर हो जाने के मद से अहंकार से ग्रसित हो गया था। अतः जब भगवान धनवंतरी ने अपने कहाँ रहने का प्रश्न किया तो ब्रह्मा जी बोले कि देवलोक में और कहाँ, जहाँ सारे देवता रहते हैं। इस बात को सुनकर इंद्र को अपने इंटरनल मैटर में ब्रह्मा का अनुचित हस्तक्षेप लगा।
इंद्र ने कहा कि हमारे यहाँ इतनी जगह कहाँ, और दूसरी सबसे प्रमुख बात यह है कि ये वैद्य हैं और इनके लिए हम जड़ी बूटी वाले पेड़ पौधों की व्यवस्था कहाँ कर पाएंगे, अतः इनका इंतजाम कहीं और कर दो, हमारे आराम में खलल मत डालिए। ब्रह्मा जी की बात का अपमान यानी ब्रह्मा जी का अपमान, ब्रह्मा जी की संतान किसी भी ब्राह्मण का अपमान हो तो भगवान नारायण उसको अपना अपमान समझते हैं, फिर यहाँ तो साक्षात ब्रह्मा का अपमान कर दिया गया। भगवान नारायण ने धनवंतरी के रहने के लिए कुबेर के लोक में इंद्र के महल के समान एक सुंदर महल बनाने का आदेश पारित किया और उसी समय इंद्र को उसके अहंकार को तोड़ने के लिए स्वर्ग को ही ध्वस्त करने को उद्यत हो गए। श्री भगवान के कुपित होने से तीनों लोक कंपायमान हो गए। जब भगवान को क्रोध आता है तो उनके क्रोध को संसार में सिर्फ एक भगवान शंकर ही उनके क्रोध को शांत कर पाते हैं, क्योंकि भगवान नारायण को शिव के समान कोई दूसरा प्यारा नहीं है। लेकिन भगवान शिव उस समय तो समुद्र से निकले हलाहल विष का पान किए थे, इसलिए सुप्तावस्था में थे। माता पार्वती स्वयं भगवान शिव की सेवा में लगी थी, इसलिए वह कोई मदद करने में असमर्थ थे। इंद्र की राहु की तरह जीवित मृत्यु जानकर ब्रह्मदेव सप्तऋषियों, नारद और अन्य देवताओं के साथ भगवान नारायण की स्तुति करते हैं। भगवान की आंखें जो पहले से अरुण नयन हैं और वो उस समय क्रोधाग्नि से जल रही थी, उनका सुदर्शन चक्र निकल चुका था कि देवताओं की माता अदिति करुण चीत्कार करती हुई माता लक्ष्मी की शरण में आती हैं और प्रभु से अपने पुत्र को बचाने की गुहार लगाती हैं। माता लक्ष्मी की समझ में कुछ नहीं आ रहा था कि प्रभु का क्रोध कैसे शांत करें। उन्होंने जगत जननी महामाया जगदम्बा माँ दुर्गा को याद किया। कण कण में विराजमान सर्वेश्वरी माता लक्ष्मी जी को उपाय बताती हैं कि सर्वेश्वर भगवान नारायण गौ और ब्राह्मण के रक्षक हैं। इंद्र ने ब्राह्मण सप्तऋषियों और ब्रह्मा जी का निरादर किया है, जो अक्षम्य अपराध है। लेकिन दूसरा भाग गौ बनकर इंद्र और प्रभु के बीच में आ जाओ, शायद शचि ही इस काम को कर सकती है। माता लक्ष्मी और महामाया दुर्गा ने इस काम के लिए इंद्र पत्नी शचि को चुना।
शचि एक गौ का रूप धारण करके चक्र और इंद्र के बीच में खड़ी हो गई और साक्षात परम ब्रह्म स्वरूप भगवान नारायण के सबसे प्रिय मंत्र ओम नमो भगवते वासुदेवाय का जाप कर रही थी। इस मंत्रोच्चार से वासुदेव का क्रोध कम हुआ और गौ माता से वरदान मांगने को कहा। गौरूपी इंद्र पत्नी ने कहा कि प्रभु, आज अगर आप हम पर प्रसन्न हैं तो इंद्र पर दया कीजिए, इसको प्राण दान कर दो। अपने क्रोध को शांत करने के लिए इसको कोई और दंड दे दो। प्रभु, यह इंद्र पद आपका है, स्वर्ग आपका है, यह अज्ञानी है, यह स्वर्ग इंद्र सब आपने ही तो बनाए हैं, क्या आप स्वयं नष्ट कर दोगे तो प्रभु हम सबका क्या होगा, दुनिया का क्या होगा, आपकी लीला का क्या होगा। भगवान विष्णु ने चक्र को वापस बुला लिया, किंतु इंद्र की साल में दो बार पूजा होती थी। प्रत्येक फसल के बाद नए मौसम आगमन पर किसान इंद्रदेव की पूजा किया करते थे, जिसमें सर्दी की शुरुआत कार्तिक शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा अर्थात आज के दिन, चैत्र कृष्ण पक्ष की प्रतिपदा अर्थात होली के अगले दिन जिस दिन रंग खेलते हैं। आज के बाद इंद्र की कोई किसान या मनुष्य किसी भी पूजा में इंद्र की पूजा नहीं करेगा। श्री भगवान बोले कि आज के दिन देवशिल्पी ने जगत कल्याण के लिए धनवंतरी का महल बनाया, इसलिए आज के दिन लक्ष्मी नारायण के साथ विश्वकर्मा की पूजा होगी और तब से इंद्र की पूजा सभी किसानों ने बंद कर दी थी। कुछ लोग जो चरवाहे आदि जातियों के थे, वो ये मानकर कि इंद्र वर्षा करता है जिससे वन हरे भरे रहते हैं, पशुओं को चारा मिलता है, वो पूजा करते रहे। लेकिन द्वापर युग में जब नारायण ने भगवान कृष्ण के रूप में अवतार लिया तो वो पूजा भी बंद कराकर आज के दिन गोवर्धन की पूजा कराकर इंद्र के लिए सभी रास्ते बंद कर दिए। कृष्णावतार में कैसे इंद्र का गर्भ चूर किया, जब गोवर्धन को अपनी एक उंगली पर उठा लिया, अंत में हार मानकर इंद्र अमर देवता होते हुए, देवताओं का राजा होते हुए अन्य देवताओं के यज्ञ भाग से हबिस पाता है, उसकी पूजा होनी हमेशा के लिए बंद हो गई। तब से आज के दिन इंद्र की जगह विश्वकर्मा की पूजा होती है। उनसे लोग अपने घर, जमीन, पशुधन, कारखाने, फैक्ट्री आदि की मनोकामना करते हैं। वही कृष्णावतार के बाद जब से इस दिन गोवर्धन पूजा जोड़कर गिरिराज और प्रभु श्री कृष्ण की पूजा शुरू हुई, इस पर्व की महिमा और बढ़ गई।
इंद्र की पूजा बंद करने के आदेश के बावजूद कुछ लोग यह पूजा जारी रख रहे थे। वह भी प्रभु की एक लीला थी, क्योंकि आपने मेरा एक वीडियो, कौन था वो ब्राह्मण जिसको रिद्धि सिद्धि गणेश जी मिलकर भी भोजन नहीं करा सके, उसमें सीता माता ने उन ब्राह्मण ऋषि अगस्त्य को भोजन खिलाया था, लेकिन उनका पानी बकाया था। तो जो गोवर्धन लीला हुई उसमें उनको पानी पिलाया था प्रभु ने, तो वो भी लीला बाकी थी, इसलिए इंद्र का तब तक कुछ लोग पूजा करते रहे थे और उस लीला गोवर्धन लीला के बाद इंद्र की पूजा हमेशा के लिए बंद करा। आज के दिन पहले इंद्र की पूजा होती थी, जिसको हटाकर कृष्ण जी ने पहाड़ की पूजा करा दी और विश्वकर्मा जी की पूजा करा दी। होली के दिन इंद्र की पूजा होती थी, अब उस दिन भगवान की होती है। तो उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को ये पता चल गया होगा कि आखिर दिवाली के दूसरे दिन गोवर्धन पूजा या विश्वकर्मा पूजा ही क्यों होती है, इंद्र की पूजा का हक कैसे छीन लिया गया। आपकी आलोचना, सुझाव, शिकायत आदि के लिए कमेंट्स बॉक्स में आपका स्वागत है। अस्तु, जय श्री हरि।